हेलो सब्सक्राइब दोस्तों में आप लोग का स्वागत है और आज की टेक्नूस शुरू करेंगे उससे पहले यार दोस्तों मैं मुझे बहुत अफ्सोर्स हो रहा है कि टेक्नूस हमारी आज कल थोड़ी सी लेट आ रही क्योंकि मैं आपसे पहली काता जब तक यह सेल पूरा है और साथ में फ्लिपकट का बिग बिलियन डे से लापी के सजेशन से वोट से मैंने वो वीडियो बनाया था तो जरू से जाके देखना दोस्तों बहुत मजाएगा डिस्रिप्शन कमेंड में मैंने लिंक दिया हूँ और दोस्तों एक और चीस रिमांड करें तो कि मेरे च यहाँ पर Android 10 Go Edition जी हाँ फाइनली इसको Google ने Announce कर दिया है और Android Oreo Go Edition अंट्री लेवल स्मार्टफोन पर आपको पता है चल रहा है फिर Android Pie Go Edition आया था यह तो हमें देखने भी नहीं मिला एन्वेस Android 10 Go Edition यहाँ पर दोस्तों आ चुका है और यहाँ पर इसमें दोस्तों आपको और भी बेटर स्पीड मिलेगी अप उपन क्लोस की स्पीड को भी उन्होंने बढ़ा दिया है और भी काफि सारे चेंजिस उन्होंने किये मतलब उनका मेन मकसद बुलने का यह है कि पुराने वाले जितनी भी थे उनसे अभी हमने इसको बहुत ज़्यादा फास्ट कर दिया तो जो entry-level smartphones अभी आएगे market में इसके साथ में तो और भी ज़्यादा वो fast चलेगे वैसे इसमें उन्होंने एडियन टम करके एक नया encryption जो एड कर दिया है अब यह आपके device को और भी secure करेगा और आपके storage भी आपर जो वो slow नहीं होगी वैसी आपको जो वो speed मिलेगे तो यह Android 10 Go Edition भी आपको देखने को मिलने वाला है तो यहाँ पर दोस्तो हमारा जो Chandrian 2 है हम सबी लोगों पता है कि यह एक बहुत ही बड़ा successful mission था हमारे इंडिया की तरफ से मानते है कि Vikram Lander से communicate नहीं हो पाया वो और बात है लेकिन हमारे लिए तो बहुत बढ़ी बात है लेकिन अ साथ में वैसे जब यह उरिजिनली गया तो उसे 6 मेने की प्लानिंग थी कि 6 मेनित से जाद में ठीकिका लेकिन 5 साल तक चल रहा है दोस्तों और अभी भी कुछ और दिन इसकी बाकी है तो बहुत ही बड़ी बात है 8A Pro जो है वो यहाँ पर इंडिया की जो वेबसाइट है उनकी वहाँ पर जो RF सर्टिफिकेशन पर जो लिश्ट होकर आ चुका है अभी दोस्तों ऑफिशली यहाँ पर कन्फर्म हो चुका है जी हाँ ओपो नहीं कर दिया वीबो के उपर नया पोस्ट करके कि ओपो के फाइफ लॉंच होगा ओक्टोबर टेंथ को चाइना के अंदर जी हाँ पोस्टर आ चुका है आप देश सकते ओपो के फाइफ आपको दिखाए जा रहा है जो रियल मी एक्स टू रिसेंटी जो चैना में लॉंच हो आ था और इंडिया वालो जो एक्स्टी स्टैप्टेकर सेवें 30 जी जो भी डिसेंबर में आएगा उससे काफी मिलता जुलता है इसमें भी 64 quad camera दिखाए जा रहा है बहुत कुछ होने वाला तो मतलब OPPO K5 officially confirmed हो किया है और दस्तारी को OPPO का Reno Azee भी इसके साथ में ही चैना में जो भी लॉंच हो जाएगा देखते हैं दोस्तों क्या खास लेके आता है क्या प्राइस होती है तो obviously महंगा ही होगा और रियल में सस्ता होगा अब जब आएगा मैं आपको ज़रूस इसके बारे में बता दूँगा तो यहाँ पर दोस्तों Samsung के तरफ से खावर आ रही है और दोस्तों Samsung यहाँ पर ऐसा बताया है कि अपनी Galaxy Note 10 जो Note 10 जो प्लस आया है इनमें यहाँ पर आपको एक और lighter version जो देखने को मिल सकता है मतलब वो बहुत जल्दी launch कर सकता है यह 2014 में Samsung नहीं किया था मैं 5 सल पहले की बात कर रहा हूँ Galaxy Note 3 जब आया था ना तो Note 3 Neo करके Samsung ने lighter version जो लेकर आया है तो उसके बाद अभी तक 5 साल में कुछ भी Note का कोई lighter version नहीं आया था अब यहाँ पर Sam Mobile से पता चल रहा है कि यहाँ पर उनको एक SMN 770F अला model में बिला तो जो N न आपको से Samsung अपनी Note series में ही लग और दूसरी तरफ दोस्तो Samsung Galaxy S11 यह एक powerful flagship Samsung का होने वाला जो अगले साल start में आपको देखने को मिलेगा इसमें दोस्तो 108 Megapixel का आपको camera मिलेगा ओविस्ती Samsung नहीं अभी लेकिया है और साथ में आपको 5X optical zoom भी मिलेगा जो हमने already P30 Pro और OPPO Reno 10 जूम अगरा में देखी लिया अब Samsung इसमें प्रोवाइट करेगा 108 Megapixel का जमाना शुरूर चुका है Mi Mix Alpha में तो आगे आथा लेकिन Samsung अपने flagship phone में अगले साल आएगा क्या हो रहा है दोस्तों कहां से काम पहुंच रहे है बस एक ही चीज़े दोस्तों यह लोग कितना भी कुछ लेके आजाए Google बलेगा hold my 12 12.2 Megapixel दोस्तों OnePlus के दरफ से ख़बर आ रही है और दोस्तों OnePlus 70, OnePlus TV आज जो वो लॉंच होने वाले है तो मैं अभी आपको इसके बार में नहीं दे पाऊंगा ख़बर क्यूंकि मैं साड़े 6 बजे के आसपा शूट कर रहा हूं और Tech News लेट गई है लेकिन आपको 7 बजे के बाद इनका जो एवेंट शुरू होगा तो आपको पता ही चल गया होगा मैं इसे पर अन्बॉक्सिंग्स लाओंगा बहुत कुछ लाओंगा और कल भी आपको और भी डिटेल दे दूगा तो कमेंट मत करना यार वनपस का ख़बर नहीं दिया बोल गया क्या हो गया तो यह या अगर आप होस्पिटलाइज हो जाते है या जो भी होता है तो उन्होंने अप्टू 5 लाक रुपीज तक का जो वो इंशॉर्निस पॉलिसी लाए जो आप क्लेम कर सकते हैं 5 लाक मतलब उन लोगों के लिए जिनकी एक्स डिनल देत हो जाती है 2 लाक मतलब अगर आपको सक्मी हो जाते है जादा हो जाते है कुछ और OPD के लिए कुछ 50,000 रुपे तक का है उन्होंने भारती और टाटा के साथ में पार्टनिशिप कर दिया तो इंडिया में दोस्तों अगर फ्यूचर में अगर आप ट्रेवल करते हैं जैसे आप कैप बुक करेंगो और अंदर ब जिने एक नए हाट ट्वीट कर दिया और यह बहुत हुश्यार है पहले ही उन्होंने ट्वीट करके बोल दिया कि इसका मतलब यह है दोस्तों कि पोको एफ्टी अलाइफ मतलब कुस्तों वह फ्यूचर में करेंगे इसलिए उन्होंने इस तरह की का ट्विट किया लेकिन द को अपने वीडियो के अंदर बता जीए था सेल वाले कमाल का ओफर है दोस्तों उसको मिस मत करना स्नैप्टर के 845 15000 के नीची है दोस्तों जो बहुत ही बड़ी बात है वैसे क्या लगता है पोको एफटू जिन्दा है मर गया है आप मुझे करके बता सकते हैं तो यहाँ द इंडिया में भी लॉंच होने वाला है इसमें आपको 90 हर्ट वाले डिस्पे मिलेगी स्टैप लेगे 855 प्लस वाला प्रसेसर है और यह भी पावफुल गेमिंग स्मार्टफोन है लेगे रोची फोन टू इससे कोई मैच नहीं कर सकता है दोस्तों वैसे आपको क्या खैल है नूपिया का रेड मेजिक 3S या आरोजी फोन टू आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आज मैं आपको फैक्ट्स के बारे में नहीं बताऊंगा आज मैंने आप लोग लिए कमाल का ओफर लेकर आचको हो जैसी कि सेल नस्दिक आ रहा है तो मैंने के एप से भी आपको मिलेगा और अगर आप जितना ज्यादा शॉपिंग करते दोस्तों तो इनके पास टॉप 500 की लिष्ट है अगर आप उन लिष्ट में आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको फ्री कुछ गिफ्ट भी वो लोग दे रहेगी वाविस चल रहा है तो हाइस प्र अगर आपको नहीं पता था तो इस आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूं इंस्टॉल कर लीजिए आपको इस पर बहुत सारा फायदा सेल के टाम तो आपको काफी फायदा हो जाएगा तो आज की लिए पर तो आपको पसना तो जब जब से लिए को लाग करिए मैंसे आप आपको बिऌसाथ तिल दो में अव then a great day and always keep smiling